2007 T20 World Cup, 2011 50 over World Cup और ना जाने कितनी सारी अचीवमेंट्स। अब तक तो आप समझ ही गए होंगे कि हम किसकी बात कर रहे हैं। जी हाँ, आज हम बात करेंगे भारतीय टीम के पूर्व कप्तान और कैप्टन कूल महेंद्र सिंह धोनी की। जिस देश में क्रिकेट को धर्म की तरह देखा जाता है और क्रिकेटर्स को भगवान की तरह पूजा जाता है, 125 करोड़ से ज्यादा आबादी वाले उस देश की क्रिकेट टीम का कप्तान बनना, आप सोच सकते होंगे कि कितना प्रेशर रहता होगा। बावजूद उसके खुद को कैप्टन कूल का दर्जा दिलवाना अपने आप में ही एक अचीवमेंट है। ऐसी ही ढेर सारी अचीवमेंट्स, अर्ली लाइफ और महेंद्र सिंह धोनी के स्ट्रगल के बारे में आज हम बात करेंगे। महेंद्र सिंह धोनी का जन्म 7 जुलाई 1981 को रांची में हुआ। महेंद्र सिंह धोनी का एक बड़ा भाई नरेंद्र सिंह धोनी और एक बहन जयंती गुप्ता है। आपको ये जान के हैरानी होगी कि सदी के इस महानतम कप्तान का बचपन में क्रिकेट से ज्यादा लगाव फुटबॉल और बैडमिंटन में था और इन दोनों स्पोर्ट्स में डिस्ट्रिक्ट और क्लब लेवल पर वे सिलेक्ट भी हुए थे। धोनी अपने स्कूल की फुटबॉल टीम के लिए एज अ गोलकीपर खेलते थे और अपने फुटबॉल कोच के कहने पर ही एक लोकल क्रिकेट क्लब में उन्हें क्रिकेट मैच खेलने के लिए भेज दिया गया, जहां उन्होंने सभी को अपने विकेट कीपिंग स्किल से प्रभावित किया, बावजूद इसके कि उन्होंने इससे पहले कभी ज्यादा क्रिकेट नहीं खेला था। जिसके बाद धोनी कमांडो क्रिकेट क्लब के लिए एक रेगुलर विकेट कीपर बन जाते हैं, जहां 1995 से 1998 तक वे क्रिकेट खेलते हैं और कमांडो क्रिकेट क्लब में अपने अच्छे प्रदर्शन के बल पर उन्हें 1997 विनू मांकड़ अंडर 16 चैंपियनशिप खेलने का मौका मिलता है और यहां भी वे अपना अच्छा प्रदर्शन जारी रखते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि क्लास 12 तक महेंद्र सिंह धोनी ने सिर्फ स्कूल क्रिकेट और क्लब क्रिकेट खेला था, मगर कोई प्रोफेशनल क्रिकेट नहीं खेला था। मगर वर्ष 1998 में central coalfield limited team के लिए खेलते हुए धोनी ने इतना अच्छा प्रदर्शन किया, जिसके बाद उन्हें 1999 सीजन में बिहार की रणजी टीम में जगह मिलती है। धोनी की मौजूदगी में बिहार की अंडर 19 टीम 1999 कूच बिहार ट्रॉफी के फाइनल में पहुंचती है। ये वही फाइनल मुकाबला है, ऐतिहासिक फाइनल मुकाबला, जहां बिहार तो पंजाब से हार जाती है, मगर युवराज सिंह रिकॉर्ड 358 रन की पारी खेलते हैं। सन 2001 से 2003 तक महेंद्र सिंह धोनी ने खड़गपुर रेलवे स्टेशन पर टीटी का काम भी किया। ये वही दौर था जब धोनी की डोमेस्टिक क्रिकेट में परफॉर्मेंस कुछ ज़्यादा खास नहीं चल रही थी, जिसके बाद उन्होंने टीटी का काम छोड़कर अपना पूरा ध्यान क्रिकेट पर देना शुरू कर दिया। हालांकि उनके घर वाले उनके इस फैसले से खुश नहीं थे, मगर वो कहते हैं ना कि अगर इरादे मजबूत हो तो किस्मत को भी पलटना पड़ता है।
ठीक ऐसा ही कुछ Dhoni ने भी करके दिखाया। 2004 में बांग्लादेश के खिलाफ अपना डेब्यू किया। डेब्यू सीरीज Dhoni के लिए उतनी कुछ खास नहीं गई और पहले ही मैच में वे रनआउट भी हो जाते हैं, मगर अपने करियर की दूसरी ही सीरीज के दूसरे मैच में पाकिस्तान टीम के धाकड़ बॉलिंग अटैक के सामने 123 गेंदों में 148 रन बनाकर अपनी काबिलियत का परचम लहरा देते हैं। 2005 में श्रीलंका के खिलाफ नंबर 3 पर बल्लेबाजी करते हुए 183 रन की वो शानदार पारी कौन भूल सकता है। फिर आता है 2007 वर्ल्ड कप का वो दौर जो कोई भी भारतीय क्रिकेट फैन याद नहीं रखना चाहेगा, जहां भारतीय टीम को ग्रुप स्टेज से ही बाहर होना पड़ जाता है। पूरे देश में क्रिकेटर्स के खिलाफ बहुत ही ज्यादा गुस्सा था, मगर भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने नए कप्तान की तलाश भी शुरू कर दी थी। फिर कुछ ऐसा होता है जिसकी किसी ने उम्मीद नहीं की थी। टीम में सीनियर प्लेयर्स होने के बावजूद महज 3 साल का इंटरनेशनल एक्सपीरियंस रखने वाले महेंद्र सिंह Dhoni को भारतीय टीम का कप्तान घोषित कर दिया जाता है। बोर्ड का यह फैसला सबके लिए चौंकाने वाला था, मगर कैप्टन कूल के ऊपर शुरू से ही कैप्टनसी का कोई दबाव नहीं दिखा और उसी साल साउथ अफ्रीका में खेले गए पहले T20 विश्व कप में भारतीय टीम को अपनी अगुवाई में विजेता बनाया। 2009 में ICC ODI batsman ranking में Dhoni कुछ महीनों के लिए नंबर 1 पोजीशन पर भी रहे। अब आता है हर भारतीय का favourite event, favourite mega event, ICC cricket world cup 2011। As a batsman तो महेंद्र सिंह Dhoni के लिए ये पूरा वर्ल्ड कप कुछ खास नहीं गुजरा था, मगर फाइनल मैच में जब भारतीय टीम श्रीलंका के खिलाफ 275 रन चेस करने के लिए उतरती है और जल्दी विकेट चले जाने की वजह से कप्तान Dhoni खुद ऊपर बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं। पहले गौतम गंभीर के साथ और फिर बाद में युवराज सिंह के साथ एक अच्छी पार्टनरशिप करके 28 साल के बाद 1983 वर्ल्ड कप के बाद दूसरी बार भारतीय टीम वर्ल्ड कप जीतने में सफल होती है। और उस वर्ल्ड कप के फाइनल मुकाबले में महेंद्र सिंह Dhoni की 91 रन की पारी और वो सिक्स कोई नहीं भूल सकता, जिसके लिए हमेशा हमेशा महेंद्र सिंह Dhoni भी याद रहेंगे। इसके बाद 2013 की ICC champions trophy जीतकर Dhoni ICC की सभी ट्रॉफीज को जीतने वाले पहले कप्तान बन गए। अब IPL की बात करते हैं। Dhoni IPL में भी सबसे सफलतम कप्तान रहे। Dhoni की कप्तानी में CSK ने 2010, 2011 और 2018 IPL titles जीते और 2010 और 14 की चैंपियंस लीग T20 भी जीती। Dhoni को दुनिया का सबसे बेहतरीन मैच फिनिशर भी कहा जाता है।
अब कुछ स्टैट्स के ऊपर भी नज़र डालते हैं। Dhoni ने 90 टेस्ट मैच खेलकर 4876 रन और 6 सेंचुरीज लगाई है। 350 ODIs में 10,773 रन और 10 सेंचुरीज उनके नाम है। 98 T20, 1617 run उनके T20s में हैं। अगर ये स्टैट्स किसी को कम लगे तो मैं बता दूं कि Dhoni ने अपने करियर में most of the time number 6 और नंबर 7 पे बल्लेबाजी की है एज अ मैच फिनिशर। अगर विकेट कीपिंग की बात करें तो 634 कैचेस एंड 195 स्टंपिंग्स उनके नाम है। 15 अगस्त 2020 को Dhoni ने फाइनली इंटरनेशनल क्रिकेट के सभी फॉर्मेट्स को अलविदा कह दिया। तो ये थी भारतीय टीम के पूर्व कप्तान कैप्टन कूल Thala Mahi महेंद्र सिंह Dhoni की छोटी सी बायोग्राफी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।